हाँ हाँ, silicon valley bank डूब गया है और बड़े बड़े स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट्स का कहना है कि रिसेशन ने अपनी पहली कुर्बानी ले ली है। लेकिन ये जो बैंक है ना, ये सिर्फ यूएसए के स्टार्टअप्स में पैसा नहीं लगाता, दुनिया भर के स्टार्टअप्स में इसका पैसा लगा हुआ है, इंडिया के भी। और इंडिया के स्टार्टअप्स में इसका इंपैक्ट क्या होगा ये जानना जरूरी है ना। अब ट्रैक एक्शन एक ऐसा पोर्टल है जो दुनिया भर की फंडिंग्स को ट्रैक करता है। उसके अनुसार इंडिया की 21 स्टार्टअप्स में इस बैंक का पैसा लगा है। ब्लू स्टोन में 111 मिलियन डॉलर, कार वाले में 9 मिलियन डॉलर, शादी डॉट कॉम में 8 मिलियन डॉलर और नाप तोल में 133 मिलियन डॉलर का पैसा इसी बैंक से आया था। और तो और सिर्फ इंडिया के स्टार्टअप्स का पैसा नहीं लगा है, जो बड़े बड़े वीसीज पैसा लगाते हैं इन्हीं स्टार्टअप्स के अंदर, उसमें से एक नाम आता है वाई कॉम्बिनेटर का। अब इस फंडिंग हाउस ने इंडिया के 44 स्टार्टअप्स में पैसा लगा रखा है और करीब 10 लाख डॉलर वहां फंसे हैं इसके, जिसका मतलब यह है कि वाई कॉम्बिनेटर ने जिन स्टार्टअप्स को फंड किया हुआ था उनका पैसा भी यहां फंसा हुआ है। सिंपल भाषा में मतलब यह है कि आने वाले समय में यह हो सकता है कि जितने भी स्टार्टअप्स का पैसा वहां फंसा हुआ है उनके अंदर आपको बहुत सारे ले ऑफ्स देखने को मिलेंगे। होपफुली ऐसा ना हो।